Hi friends, welcome to cook with Shagun. आज हम बनाएंगे butterscotch icecream और ये butterscotch icecream के अंदर जो butterscotch क्रंच आता है वो भी आज हम घर पे ही बनाएंगे और एकदम इजी तरीके से ये बनता है और एकदम परफेक्ट क्रीमी icecream जो मार्केट में मिलता है उससे भी बढ़िया बनता है। आप इस तरह से ज़रूर बनाना, आप मार्केट का icecream भी भूल जाओगे। कई बार हमें लगता है कि ये icecream में क्या किस तरह से ये बटर अंदर कुछ क्रंची क्रंची आता है, वो किस तरह से बनता है, तो वो आज हम देखेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया और उसके अंदर मैंने आधा कप शुगर डाली है और यहाँ पे मैंने गैस की आंच एकदम स्टार्टिंग में लो रखी है, उसके बाद मैं थोड़ी सी मीडियम कर दूँगी और उसको हमें लगातार चलाते रहना है। जब आप इसे लगातार चलाते जाओगे तो जो चीनी है वो थोड़ी सी पिघलने लगेगी और पिघलते पिघलते इस तरह से ये लिक्विड फॉर्म में आ जाएगी, पर हमें इसे कंटिन्यूसली चलाते रहना है। और इसका जो ये रंग है इस तरह से ब्राउन हो जाए तब तक हमें इसे चलाना है और गैस की आंच हमें हाई नहीं रखनी है, वरना ये पूरा का हमारा जो कैरेमल है वो पूरा सा बेकार हो जाएगा। तो यहाँ पे जब जब हमारी चीनी पिघल जाए उसके बाद यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच सॉल्टेड बटर ऐड किया है और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। और यहाँ पे बारह से पंद्रह मैंने काजू के लिए आप आलमंड भी ले सकते हो, उसको मैंने चॉप करके इसमें डाला है और इसको हम लगातार चलाते जाएंगे तो ये दो मिनट में तो एकदम गाढ़ा हो जाएगा और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो हमें इसे दो मिनट के लिए चलाते जाना है। तो बस इसी तरह से butterscotch क्रंच है वो रेडी हो जाएगा। एकदम सिंपल है, एकदम इजी है। आप इसे घर पे ज़रूर एक बार ट्राई करना। और हमें इसे इस तरह से ये गाढ़ा हो जाए, इसका रंग भी चेंज हो जाए, उसके बाद यहाँ पे हम गैस बंद कर देंगे। और यहाँ पे एक प्लेट ली है, उसके ऊपर मैंने ऑयल फैला लिया है, आप घी भी यूज़ कर सकते हो। और उसके अंदर हमें ये तुरंत ही हमने जो ये मिक्सचर बनाया है क्रंच का वो हम डाल देंगे। उसको अच्छी तरह से हम फैला लेंगे इक्वली और इसे हम ठंडा होने के लिए पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे तो ये इजीली सेट हो जाएगा। तो पंद्रह बीस मिनट के बाद आप देख सकते हो कि ये एकदम सेट हो चुका है। तो मैं प्लेट को नीचे से प्रेस करूँगी तो वो इजीली बाहर निकल आएगा। और यहाँ पे मैंने एक बटर पेपर लिया है, उसके अंदर मैं इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर दूँगी। अब हम इसे अच्छी तरह से क्रश करेंगे, हमें इसका पाउडर नहीं बनाना है, एकदम छोटे से बारीक से हमें इसके टुकड़े मिल जाए इस तरह से हमें करना है। वैसे तो butterscotch का जो क्रंच है मार्केट में भी मिलता है, पर वो बहुत महंगा मिलता है, तो आप घर पे इस तरह से भी बना सकते हो। तो ये हमारा butterscotch का क्रंच रेडी है, तो इसे मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दूँगी।
अब यहाँ पे हम icecream का बेस तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने आधा कप फुल फैट मिल्क लिया है और इसके अंदर मैंने एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर डाला है। अच्छी तरह से हम इसे मिक्स कर देंगे, उसके बाद ही हम गैस चालू करेंगे। और गैस चालू करने के बाद हमें इसे एकदम धीमी आंच पे ही पकाना है और हमें इसे लगातार चलाते जाना है। तो थोड़ी देर बाद आप देख पाओगे कि ये थोड़ा सा गाढ़ा होने लगेगा। इस तरह से ये गाढ़ा हो जाए उसके बाद हमें गैस की आंच बंद कर देनी है। और इसमें मैंने येलो फूड कलर डाला है, आप चाहो तो डाल सकते हो वरना इसे स्किप भी कर सकते हो। तो फूड कलर डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। इसे ठंडा होने के लिए हम साइड में रख देंगे। उसके बाद दूसरी तरफ एक बाउल में मैंने आधा कप whipping cream डाला है और ये whipped cream पहले से ही स्वीट है और हमने जो दूध का मिक्सचर बनाया था उसमें हमने शुगर नहीं ऐड की है, क्योंकि यहाँ पे whipped cream है वो भी स्वीट है और इसमें हम आगे कंडेंस मिल्क ऐड करने वाले हैं, इसलिए मैंने उसमें शुगर ऐड नहीं की थी। तो हम इस whipped cream को बीट करेंगे जब तक इस तरह के लाइट एंड फ्लफ़ी इसका टेक्सचर ना हो जाए तब तक हम इसे बीट करेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पे butterscotch एसेंस डाला है, आप एक चौथाई चम्मच butterscotch एसेंस इसमें डाल दीजिए। और यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप से थोड़ा सा ज़्यादा यानी कि तीन बड़े चम्मच ज़्यादा इसमें कंडेंस मिल्क ऐड किया है। इससे क्या होगा कि हमने आगे शुगर ऐड नहीं की है तो ये कंडेंस मिल्क इसकी मिठास बढ़ाएगा icecream की। उसके बाद जो दूध का मिक्सचर था उसको भी मैंने ऐड कर दिया है इसमें और अच्छी तरह से हम इन सबको मिला लेंगे और हम दो मिनट के लिए और इस icecream को बीट करेंगे, इस क्रीम को बीट करेंगे। इससे क्या होगा कि ये icecream बढ़िया सी फ्लफ़ी एंड एकदम क्रीमी इसका टेक्सचर आएगा और इसमें एयर जाएगा तो हमारी icecream भी अच्छी बनेगी। तो अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लीजिए। तो जो butterscotch क्रंच हमने बनाया था इसे मैं चार पांच बड़े चम्मच इसमें डाल दूँगी। आप चाहो तो आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हो और ये वैसे अकेले खाने में भी अच्छे लगते हैं, एकदम कैंडी तरह का इसका टेस्ट है, तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हो। तो हमारा एकदम icecream का जो बेस है वो एकदम तैयार हो चुका है। मैं इसे एक टीन में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। आपके पास एयरटाइट डब्बा हो तो आप उसमें भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। और आप देख सकते हो इसका एकदम क्रीमी टेक्सचर आया है। और इस तरह से आप ज़रूर इसे ट्राई करना, आपका icecream बहुत मार्केट से भी अच्छा बनेगा। एकदम क्रीमी एंड परफेक्ट इसका जो लुक है, टेक्सचर है, टेस्ट है, सब इसका इस तरह से आएगा। तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करना। ऊपर से मैंने टॉपिंग में जो क्रंच था वो भी इसमें डाल दिया है, थोड़ा लुक वाइज अच्छा दिखेगा। उसके बाद क्लिंग रैप की मदद से मैंने इसे कवर कर लिया है और हमें इस इसे अच्छी तरह से कवर करना है, वरना इसमें क्या होगा कि जो एयर क्रिस्टल बन जाते हैं तो हमें नहीं बनाने, इसीलिए हम इसे अच्छी तरह से पैक कर लेंगे क्लिंग रैप की मदद से।
अब हमें इसे पूरी रात या नौ से दस घंटे के लिए हमें इसे फ्रीज़र में छोड़ देना है। इससे ये अच्छी तरह से सेट हो जाएगा, जम जाएगा। तो मैंने पूरी रात इसे रखा था, तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया सा ये सेट हो चुका है हमारा icecream. तो इसी तरह से आप ये butterscotch icecream घर पे ज़रूर बनाना और अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना, मेरी चैनल cook with shagun को सब्सक्राइब कर लेना।